दोस्तों, आईपीएल की किंग्स 11 पंजाब आप में से काफी लोगों की फेवरेट टीम होगी और चाय की चुस्कियों के साथ ब्रिटानिया बिस्किट्स का मजा भी सबने जरूर लिया होगा। कभी ना कभी बॉम्बे डाइंग के बेडशीट्स और टॉवेल आपने यूज ही किए होंगे और अगर नहीं भी किया तो नाम तो सुना ही होगा। और इन सबके अलावा इंडिया की low budget airline Go Air के नाम से भी हम अच्छी तरह से परिचित हैं। लेकिन आखिर ये सब बातें मैं क्यों कर रहा हूँ? दरअसल मैं बताना चाहता हूँ कि इन सभी ब्रांड्स के पीछे एक ही नाम है, Wadia Group. और आप में से काफी लोग अपने देश की इस सबसे पुरानी कंपनी के बारे में नहीं जानते होंगे। आज की हमारी इस वीडियो में हम Wadia Group के हिस्ट्री और business empire के बारे में ही जानने वाले हैं। दरअसल कहानी शुरू होती है साल 1736, यानी कि आज से करीब 285 साल पहले, जब अंग्रेज भारत में आए थे। तभी लवजी Wadia ने अपने बिजनेस की शुरुआत की थी। असल में वो अंग्रेजों के लिए पानी के जहाज का निर्माण करते थे और ईस्ट इंडिया कंपनी से उन्हें 355 शिप्स बनाने का एक बड़ा ऑर्डर मिला था। आपको जानकर हैरानी होगी कि एशिया का सबसे पहला ड्राई डॉक और दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी ship HMS Trincomalee Wadia group ने मुंबई में बनाया था। और उस शिप की क्वालिटी का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वो शिप इंग्लैंड में आज भी ऑपरेशनल है। इसके अलावा HMS Minden और HMS Cornwallis जैसी ऐतिहासिक शिप्स का निर्माण भी Wadia Group ने ही किया था। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि फ्रांसिस की नाम के एक राइटर ने ब्रिटेन का national anthem made in India ship HMS Minden में अपने एक सफर के दौरान ही लिखा था। और दोस्तों, इंडिया में फिल्म इंडस्ट्री की शुरुआत के कुछ सालों बाद Wadia मूवीटोन प्रोडक्शन की शुरुआत हुई, जो इंडिया का सबसे पुराना प्रोडक्शन हाउस था, जिसने हिंदी सिनेमा की पहली साउंड फिल्म आलम आरा के बाद बनी दूसरी फिल्म लाले यमन का प्रोडक्शन किया था। और उसके बाद Wadia मूवीटोन के बैनर तले 20 से भी ज्यादा फिल्मों का प्रोडक्शन किया गया। Wadia Group ने अलग अलग फील्ड्स में अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना शुरू किया और आज की डेट में bombay burmah, बॉम्बे डाइंग और नेशनल पेरोक्साइड लिमिटेड जैसी 4 लिस्टेड फ्लैगशिप कंपनीज हैं, जिनके बारे में हम आगे जानेंगे। सन 1863 में Wadia ने एक teak wood trading company Bombay Burmah की शुरुआत की, जो इंडिया की दूसरी कंपनी बनी जिसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट किया गया। दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि अंग्रेज तो चले गए, लेकिन पश्चिमी सभ्यता की कुछ आदतें यहीं छोड़ गए और उनमें से एक आदत थी चाय और कॉफी की। असल में अंग्रेजी शासन में चाय कॉफी लोगों के बीच में काफी पॉपुलर हो रही थी, जिसे Wadia Group ने भुनाने में देर नहीं की और तमिलनाडु के ऊटी में चाय की बगान खरीदकर इस बिजनेस में भी उतर गए। बिजनेस को एक्सपेंड करते हुए अफ्रीका के तंजानिया में भी 600 हेक्टेयर से भी ज्यादा जमीन खरीद कर चाय का प्रोडक्शन करने लगे। आज Wadia Group का अमेरिका में भी चॉइस ऑर्गेनिक्स के नाम से चाय का बिजनेस है, जिसके प्रोडक्ट्स को लोग काफी पसंद करते हैं। चाय कॉफी के बिजनेस के अलावा Bombay Burmah company auto parts का प्रोडक्शन भी करती है और TVS Motors और हीरो मोटो कॉर्प जैसे फेमस ब्रांड को अपने पार्ट्स सप्लाई करती है। इसके साथ ही ये डेंटल प्रोडक्शन के बिजनेस में भी हैं और DPI नाम से एक पूरी रेंज का प्रोडक्शन करते हैं। Wadia Group ने अपना टेक्सटाइल बिजनेस बॉम्बे डाइंग के नाम से शुरू करके बेडशीट्स, टॉवेल्स और ब्लैंकेट जैसे हाउस होल्ड्स बनाने लगे और साथ ही साथ पॉलिस्टर के बिजनेस में भी एंटर करते हुए मार्केट में अपनी अच्छी पकड़ बना ली। लेकिन उसी दौरान रिलायंस इंडस्ट्रीज के धीरू भाई अंबानी भी पॉलिस्टर मार्केट में आ गए और उनको तगड़ा कंपटीशन देने लगे।
खैर, आज भी पॉलिस्टर का 15% मार्केट Wadia Group के पास ही है और वो इंडिया की टॉप 4 पॉलिस्टर प्रोड्यूसर्स में शुमार हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं Wadia Group की अगली फ्लैगशिप कंपनी ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज की, जिसे Wadia Group ने 90s में टेक ओवर किया था और आज ब्रिटानिया इंडिया का लीडिंग फूड ब्रांड है, जिसके बिस्किट्स और डेयरी प्रोडक्ट्स लोगों के बीच में बहुत ही पॉपुलर हैं। इसके अलावा Wadia Group की नेशनल पेरोक्साइड लिमिटेड यानी कि NPL hydrogen peroxide बनाने की इंडिया की नंबर 1 कंपनी है। दोस्तों, इन 4 कंपनीज के अलावा भी Wadia Group कई डाइवर्सिफाइड बिजनेसेस में है, जिसमें सन 2005 में मिडिल क्लास को ध्यान में रखकर शुरू की गई एयरलाइंस गो एयर भी है, जिससे आज तक 8 करोड़ से ज्यादा लोग यात्रा कर चुके हैं। और बॉम्बे रियलिटी के नाम से Wadia Group की एक रियल एस्टेट कंपनी भी है, जिसने मुंबई में आइलैंड सिटी सेंटर और Wadia इंटरनेशनल सेंटर जैसे लग्जरी प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया है। दरअसल फैशन और गेम्स में भी Wadia Group का काफी इंटरेस्ट है और एक फेमस फैशन और मॉडलिंग मैगजीन ग्लैडरैग्स के भी वो मालिक हैं, जो मिस इंडिया और ग्लैडरैग्स मेगा मॉडल जैसे इवेंट्स ऑर्गेनाइज कराती है। साथ ही IPL की पॉपुलर टीम किंग्स 11 पंजाब के ओनर्स में ness wadia का नाम भी शामिल है। अपने पारसी समुदाय के लोगों की मदद करने के लिए Wadia Group ने मुंबई में 5 पारसी कॉलोनीज का भी निर्माण कराया है और मुंबई के अलग अलग इलाकों में Wadia Group के कई हॉस्पिटल्स और कॉलेजेस भी काम करते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि अब Wadia Group के बारे में आप काफी कुछ जान गए होंगे। Thanks for watching.